Karva chauth special facial जो आज मैं लेकर आई हूँ, आपके चेहरे पर गज़ब का निखार लेकर आएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। करना क्या है, आपको लेना है कच्चा दूध। आपको यहाँ कच्चा दूध लेना है और एक चम्मच लेनी है आपको कस्तूरी हल्दी। जी हाँ, आपको कस्तूरी हल्दी लेनी है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम अपनी क्लींजिंग करेंगे चेहरे की। अच्छे से फेस वॉश कर लेना, अपने पूरे फेस पे इसको लगाना है। अब इसी और पूरे फेस पे आपको गर्दन पे इसे लगाएंगे, आपके चेहरे पे इतना बढ़िया गजब का निखार आएगा। आपके चेहरे पे जितनी भी गंदगी टैनिंग हो रही है, आपके चेहरे पे धूल मिट्टी हो गई है, तो उसको निकाल के ये रिमूव कर देगा। और मैं इसी स्टेप को अपने हाथों पर भी लगाऊंगी, क्योंकि चेहरा और हाथ के स्किन बहुत अलग दिखती है। हम अपने फेस पर ध्यान रखते हैं लेकिन अपने हाथों का ध्यान नहीं रखते, इसलिए मैंने इसी स्टेप को अपने हाथों पर भी लगाया है। अब हम इसको दो मिनट के लिए छोड़ देंगे, फिर इसे अच्छे से हम इसकी मसाज करेंगे। एक से दो मिनट की मसाज करने के बाद अब अपने फेस को आप किसी भी टॉवल से, आप गीली टॉवल से आप इसको चेहरे को या तो आप पानी से धो लें या फिर आप गीली टॉवल से भी इसको अच्छे से धो सकते हो। और अपने हाथों की भी हमें ऐसे जैसे हम फेस पे करेंगे वैसे ही हमें हाथों की भी मसाज करनी है। ठीक है जी, अपने चेहरे से अपने पहले सारी गंदगी को हमने निकाल दिया। आप देख सकते हो कितना अभी एक स्टेप किया और कितना गंदगी धूल साफ़ हो गई है हमारी। अब चलते हैं हम अपने दूसरे स्टेप की तरफ। एक स्क्रबर तैयार करना है, तो यहाँ मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच भर के कच्चे चावल का आटा। जी हाँ, कच्चे चावल का आटा लिया है मैंने, और एक चम्मच भर के मैंने लिया है ऑरेंज पील पाउडर। अगर आपके पास ऑरेंज पील पाउडर नहीं है तो आप इसमें कॉफ़ी डाल सकते हो। एक चम्मच आप कॉफ़ी का डाल लेना। ये बाउल थोड़ा छोटा था इसलिए मैंने ट्रांसफ़र कर लिया बड़े बाउल में, क्योंकि मैं इसे अपने हाथों पर भी लगाऊंगी लगाऊंगी इसीलिए मैंने इसको ज़्यादा बनाया। अब इसमें हमें डालना है दही। दो चम्मच भर के हमें इसमें दही डालना है, कम ज़्यादा हो सकता है, आप दही का यूज़ कर सकते हो, आप अपने अकॉर्डिंग आप इसमें दूध भी डाल सकते हो, और नहीं तो आप रोज़ वाटर भी इसमें डाल सकते हो। इसे डालने के बाद अपने पूरे फेस पे इसको अच्छे से हमें लगाना है, अपनी फेस, गर्दन, नेक, अपने हाथों पर पूरे अपने अच्छे से हमें इसे लगाना है। ये हमारी टैनिंग को हटाएगा, चेहरे पर जितनी भी गंदगी हो रही है उसे हटाएगा, चेहरे पर ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हैं ये उन्हें हटाएगा। तो ये मैं अपने हाथों पर भी लगा रही हूँ। जो रेमेडी मैं अपने फेस पे लगाऊंगी आज वो रेमेडी मैं अपने हाथों पर भी लगाऊंगी, और आप देख के रिज़ल्ट हैरान रह जाओगे कि Karva Chauth पर बिना पैसे खर्च किए हुए आपके हाथ पर आपकी बॉडी कितनी चमक गई, कितनी शाइन कर गई। अब इसको दो से तीन मिनट के लिए इसको छोड़ देना है हमें, फिर हमें इसको अच्छे से अपने धीरे धीरे मसाज करनी है। ये वीडियो थोड़ी मैंने स्पीड इसकी बढ़ा दी इसलिए आपको तेज़ लग रहा होगा, लेकिन मैं बहुत हल्के हाथों से धीरे से मसाज कर रही हूँ, क्योंकि चावल का आटा है अपने चेहरे पे लग सकता है। इसलिए जहाँ पर आपको टैनिंग ज़्यादा है, यहाँ पर आपको ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स की प्रॉब्लम है, वहाँ पर आप इसको थोड़े अच्छे से नोज़ एरिया के पास इसको अच्छे से स्क्रबर करो। अच्छे से दो से तीन मिनट की स्क्रबिंग करने के बाद अपने फेस और हाथ की आप देख सकते हो चेहरा मैं धोकर आ गई हूँ, कितना चमक रहा है, कितनी मेरी सारी गंदगी चेहरे पे जितनी भी गंदगी धूल मिट्टी जम गई थी वो सब निकल चुकी है। तो अब हम अपने चेहरे को करेंगे स्टीम। जी हाँ, हम स्टीम करने से क्या होगा, आपके चेहरे के ओपन पोर्स खुल जाते हैं, उससे हमारे चेहरे पे जितनी भी गंदगी होगी वो बाहर निकलेगी बहुत अच्छे से। अब क्या करना है आपको, दो मिनट की आपको स्टीम लेने के बाद अपने नोज़ एरिया के पास हल्के हाथों से इसको अपनी टॉवल से दबाना है। कस कस के आप इसे दबाओगे तो जो ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हैं वो आप बाहर निकलेंगे आपके, वो थोड़े। और कस के अपनी ना नोज़ एरिया के पास जिस तरह से मैं कर रही हूँ आप वैसे से इसको करोगे तो आप देखोगे आपके चेहरे पे सारे ब्लैक एंड वाइट की प्रॉब्लम हट जाएगी। तो अब हम इसको तैयार करेंगे। चलते हैं अपने तीसरे स्टेप की तरफ, जिसके लिए एक मास्क तैयार करेंगे। तो यहाँ मैंने ली है अलसी। एक चम्मच आपको अलसी के बीज लेने हैं और एक चम्मच ही आपको इसमें बेसन लेना है और एक चम्मच ही आपको इसमें मुल्तानी मिट्टी लेनी है। इससे क्या होगा, इन्हें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। आप चाहें तो, वैसे मेरे पास अलसी थोड़ी थी इसीलिए आप इसे बना के रख भी सकते हो डिब्बे में भर के। इसको अच्छे से पीस लेना है। अब मैंने यहाँ पे लिया है एक कच्चा आलू और एक छोटा कच्चा टमाटर लिया है। दोनों को काट के अच्छे से मिक्सी में पीस लिया है। हमें इसका जूस निकालना है, हमें इसका जूस ही हम इस पैक में यूज़ करेंगे। इससे आपकी टैनिंग तो ख़त्म होगी, आपके चेहरे पर एंटी एजिंग के जो साइन दिख रहे हैं वो ख़त्म होंगे, आपके चेहरे पर रिंकल्स हैं, कहीं पे पिगमेंटेशन हो रही है ये उसे भी दूर करेगी, आपके चेहरे पे रंगत लेकर आएगी, आपका चेहरा देखकर आप हैरान रह जाओगे रिज़ल्ट इसके। तो वही पैक मैंने आप एक चम्मच सफिशेंट होगा, एक चम्मच मैंने ले लिया है भर के। अब एक चम्मच मैंने इसमें डाला है चंदन पाउडर। जी हाँ, आपको इसमें चंदन पाउडर, चंदन पाउडर की खुशबू जो होती है ना, मतलब पूरा घर महकने लग जाता है सच में। तो अच्छे से हमें, और ये जो हमने पेस्ट निकाल के रखा था टमाटो पटेटो का, उसे आपको इसमें मिलाना है। मिलाने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है, एक पेस्ट हमें तैयार करना है। अब हमने इसे फेस पे लगाना है। पूरे फेस पे मैं अच्छे से इसको लगा लूँगी, अपने फेस पे, गर्दन पे, अपनी अपने हाथों पर आपको इसको लगा लाना है और 20 से 25 मिनट तक सफिशेंट होगा, उसमें ये सूख जाएगा। और जब भी आप ये रेमेडी पूरा फेशियल करो ना, तो प्लीज़ नहाने से पहले ही करना, वरना बहुत गंदगी होती है। तो मैंने अच्छे से लगा लिया है। अब मैं इसके बाद 20 से 25 मिनट बाद अब मैं यहाँ नहा के आ गई हूँ। आप देख सकते हो क्योंकि बहुत गंदा सा हो गया था इसलिए मैंने दिखा नहीं पाया मेरे कपड़े वगैरह। तो आप देख सकते हो अभी मैंने कुछ भी नहीं लगाया, सीधे नहा के आ गई हूँ। और अब मैंने अपना राइस टोनर लगाया है जो मैं बना के रखती हूँ अपना राइस टोनर। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब।